Hello everyone and welcome to the class. और आज हम शुरू करने वाले हैं Parts of speech, और ये हमारा Part-1 रहेगा जिसमें हम बिल्कुल बेसिक से छोटी-छोटी बातें जो है वो सीख लेते हैं। Let's start the journey. तो हम अपना टॉपिक Parts of speech start करते हैं और ये Part-1 है। इसमें बहुत ही छोटी-छोटी बातें बेसिक से हम लोग सीखने वाले हैं। बहुत ही छोटी-छोटी बातें हम करेंगे और छोटी-छोटी बातें जब आप करना सीख जाते हैं तो बड़ी बातें तो आप अपने आप ही बना लेंगे। तो कुछ पिक्चर्स के थ्रू, कुछ वर्ड्स के थ्रू, कुछ फ्रेजेस के थ्रू, कुछ सेंटेंसेस के थ्रू हम इसे समझने वाले हैं। यहाँ एक फ्रेम में आपको कुछ पिक्चर्स दिखाई दे रही है। एक कार दिखाई दे रही है, एल्बर्ट आइंस्टाइन दिखाई दे रहे हैं, ताजमहल दिखाई दे रहा है, एक गर्ल दिखाई दे रही है, एक फ्लावर आपको दिखाई दे रहा है। तो किसी ना किसी नाम से मैंने इन्हें पुकारा है। मैंने फ्लावर बोला, मैंने गर्ल बोला, मैंने कार बोला, मैंने एल्बर्ट आइंस्टाइन बोला, मैंने ताजमहल बोला, तो मैंने कोई ना कोई नाम से इन्हें पुकारा है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कुछ और यहाँ पे वर्ड्स लिखे हुए हैं, Albert Einstein, Raghav, Nakul, restaurant, car, beauty, chair, Taj Mahal, school, bravery, honesty. ये जो वर्ड्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये वर्ड्स रिफर करते हैं किसी न किसी पर्सन को, थिंग को, प्लेस को, आइडिया को, और इन्हीं वर्ड्स को हम क्या कह देते हैं, इन्हीं वर्ड्स को हम नाउन्स कह देते हैं। तो आपने देखा आपके इर्द गिर्द, आपके आसपास जितनी भी चीजें हैं, कोई ना कोई नाम से आप उन्हें पुकारते हो, और वो नाम ही क्या होता है, वो नाम ही noun होता है, अगर हम बिल्कुल सिंपल तरीके से इसे समझते हैं। तो अब जैसे हमने बोला एल्बर्ट आइंस्टाइन, आपको पता चल गया कि एल्बर्ट आइंस्टाइन जो है वो noun है, कार noun है, ताजमहल noun है, फ्लावर noun है, गर्ल noun है। तो अगर मैं इनकी जगह कुछ और वर्ड्स लिख देता हूं, मीन्स एक ऐसा वर्ड जो इन नाउन्स को क्या कर दे, रिप्लेस कर दे, तो एल्बर्ट आइंस्टाइन की जगह मैं ही लिख सकता हूं, और मैं कार की जगह इट लिख सकता हूं, मैं गर्ल की जगह शी लिख सकता हूं। और ये जो वर्ड्स हैं जो noun को रिप्लेस करते हैं, इन वर्ड्स को हम क्या कह देते हैं, इन वर्ड्स को हम कह देते हैं Pronouns. तो आपको अब नाउन्स समझ आ गए, आपको Pronouns समझ आ गए कि क्या होते हैं। नाउन्स आपको पता है, अगर एक बिल्कुल जनरल डेफिनेशन इसकी बताएं तो वो है नेमिंग वर्ड्स होते हैं, और जो वर्ड्स नाउन्स को रिप्लेस करते हैं, उनकी जगह यूज हो जाते हैं, उन्हें हम क्या कह देते हैं, Pronouns कह देते हैं। हम आगे बढ़े और ये देखिए आप यहाँ पे आपको इस फ्रेम में कुछ पिक्चर्स दिखाई दे रही है। इस पिक्चर का यहाँ लाने का जो मेन मकसद है वो ये है कि ये सिर्फ पिक्चर नहीं है, ये क्या कर रही है, इन पिक्चर्स के थ्रू आपको कुछ क्वालिटी पता चल रही है। यहाँ इस बॉय की एक क्वालिटी आपको पता चल रही होगी कि ये बॉय जो है वो टोल है। अगर यहाँ मैं बात करूं इस मैन की एक क्वालिटी पता चल रही होगी कि ये क्या है, ओल्ड है। इस बॉय की आपको यहाँ क्वालिटी पता चल ही रही है, ये क्या है, फैट है। और ये आपको एक प्लेट दिखाई दे रही है, ये क्या है, ये राउंड है। अगर ये एक शेड है तो ये क्या है, येलो है। तो हमने देखा, मैं कुछ इस तरीके से यहाँ लिख सकता हूँ कि tall boy, pink flower, round plate, then old man, fat boy, yellow shirt. आपको जो ये वाइट में वर्ड्स यहाँ दिखाई दे रहे हैं ये सब आपको पता है कि क्या है। अब तो आप पहचानने लग गए ये क्या है, नाउन्स है। बिल्कुल सही है कि ये बॉय noun है, प्लेट noun है, बॉय noun है और फ्लावर noun है, मैन, शर्ट, ये सब क्या है, नाउन्स है। और ये जो आपको कुछ कलरफुल वर्ड्स यहाँ इनसे पहले दिखाई दे रहे हैं, ये क्या बता रहे हैं, ये इनकी कुछ क्वालिटी को बता रहे हैं, इन्हें मॉडिफाई कर रहे हैं। टोल इस बॉय को मॉडिफाई कर रहा है, राउंड इस प्लेट को मॉडिफाई कर रहा है और बॉय क्या कर रहा है, फैट सॉरी, ये बॉय को मॉडिफाई कर रहा है और येलो जो है वो शर्ट को मॉडिफाई कर रहा है, ओल्ड जो है मैन को मॉडिफाई कर रहा है और पिंक फ्लावर को मॉडिफाई कर रहा है। तो क्या हुआ, नाउन्स को मॉडिफाई किया जा रहा है, नाउन्स के बारे में कुछ और इंफॉर्मेशन दी जा रही है, नाउन्स के बारे में कुछ और जानकारी दी जा रही है, उनके बारे में कुछ और बताया जा रहा है। अगर मैं यहाँ देखता हूँ तो आपको अब तो ये भी पता है कि ये क्या है, ये तो प्रोनाउन है, आपको पता चल गया। ही क्या है, प्रोनाउन है, शी क्या है, प्रोनाउन है, और दे क्या है, प्रोनाउन है, आई क्या है, प्रोनाउन है। और यहाँ पे प्रोनाउन के बारे में कुछ और जानकारी दी जा रही है। ही is toll, तो ही को टोल बताया जा रहा है, इट को पिंक बताया जा रहा है, then it को राउंड बताया जा रहा है, शी को ओल्ड बताया जा रहा है, दे को हैप्पी बताया जा रहा है, आई को फ्रेंडली बताया जा रहा है। तो हो क्या रहा है, यहाँ Pronouns के बारे में और अधिक जानकारी दी जा रही है। पहले हमने देखा नाउन्स के बारे में और अधिक जानकारी दी जा रही थी, उनको मॉडिफाई किया जा रहा था, और यहाँ क्या हो रहा है कि Pronouns के बारे में कुछ और अधिक जानकारी दी जा रही है। तो नाउन्स और Pronouns के बारे में जो वर्ड हमें और अधिक जानकारी देता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं एडजेक्टिव। तो आपको अब पता चल गया नाउन्स क्या होते हैं, Pronouns क्या होते हैं और Adjectives क्या होते हैं। नाउन्स आपको पता है, अगर मैं इस पेन की बात करता हूं तो ये क्या है, noun है। अगर मैं कहता हूं इट, इस पेन की जगह मैं इट कह देता हूं तो ये क्या हो गया, ये प्रोनाउन हो गया। अगर मैं कहता हूं कि ब्लैक पेन, तो ब्लैक क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, क्योंकि ये किसकी जानकारी दे रहा है, इस पेन के बारे में और बता रहा है। अगर मैं ये कह दूं कि इट इज़ ब्लैक, तो it pronoun है और ब्लैक फिर क्या हो जाता है, एडजेक्टिव हो जाता है। तो आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा इन सेंटेंसेस, पिक्चर्स के थ्रू। अब देखें यहाँ पे ये कुछ यहाँ पे आपको फ्रेजेस दिखाई दे रहे हैं। यहाँ लिखा है क्वाइट यंग। आपको टोल वर्ड पता चल गया क्या है, टोल वर्ड आपको पता चल चुका है क्या है। टोल वर्ड क्या है, टोल वर्ड एडजेक्टिव है, बिल्कुल सही है, क्योंकि मैं कहता हूं टोल बॉय, तो बॉय तो noun है, टोल क्या हो गया, टोल यहाँ पे हो गया एडजेक्टिव। अगर मैं कहता हूँ फैट, तो आपको फैट भी पता है अब तो, जैसे हमने कहा कि फैट बॉय, तो फैट क्या है, एडजेक्टिव है। तो आपको ये जो वाइट कलर में यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं, ये सब क्या है, ये सब Adjectives हैं। ये सब क्या है, Adjectives हैं। और ये जो कलरफुल वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं ये क्या कर रहे हैं, इसका मतलब ये Adjectives को मॉडिफाई कर रहे हैं, Adjectives के बारे में और अधिक जानकारी दे रहे हैं। तो यहाँ पे वेरी टोल जब मैं लिखता हूँ तो ये टोल यहाँ पे एडजेक्टिव है और इस टोल के बारे में हमें कुछ और जानकारी वर्ड वेरी दे रहा है। क्वाइट जो है यंग को मॉडिफाई कर रहा है, एक्सट्रीमली फैट को मॉडिफाई कर रहा है, सो ओल्ड को मॉडिफाई कर रहा है, रियली डिलीशियस को मॉडिफाई कर रहा है। मतलब कि ये Adjectives को क्या कर रहे हैं, ये वर्ड्स, कलरफुल वर्ड्स, ये Adjectives को मॉडिफाई कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो वर्ड्स Adjectives को मॉडिफाई करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम Adverbs कहते हैं। तो आपको पता चला noun, पेन जो है वो क्या है, noun है। अगर noun की जगह मैं इट बोल देता हूँ यहाँ पे इस पेन की जगह, तो ये क्या हो गया, ये प्रोनाउन हो गया। अगर मैं ब्लैक पेन बोल देता हूँ तो ब्लैक क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। अगर मैं एडजेक्टिव के बारे में कुछ और अधिक जानकारी दे देता हूं तो वो क्या हो जाएगा, वो वर्ड एडवर्ब हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ और पिक्चर्स हम देख लेते हैं। देखो कुछ न कुछ एक्शन हो रहा है, हम बहुत ही छोटी-छोटी बातें कर रहे हैं और इन्हें समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप थोड़ा सा हाई लेवल पे जाएंगे तो ये समझते हुए ही वहाँ पहुँच सकते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ एक्शंस दिखाई पड़ रहे हैं। ये यहाँ पे रनिंग हो रही है, यहाँ पे आपको पता है कि कुछ खाया जा रहा है, यहाँ पे हंसा जा रहा है, कुछ फेंका जा रहा है, यहाँ कोई गाना गा रहा है, तो कुछ ना कुछ एक्शन हो रहा है, कोई ना कोई एक्शन यहाँ पे हो रहा है। तो आप इस तरीके से देखें कि यहाँ ये जो वर्ड्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये वर्ड्स क्या है, एक्शन वर्ड्स हैं। जैसे प्ले है, सिंग है, लाफ है, रन है, डांस है, थ्रो है, ईट है, जो भी आप कुछ करते हैं। और ये जो डूइंग वर्ड्स होते हैं, मतलब एक्शन वर्ड्स जो होते हैं, उन्हें हम क्या कह देते हैं, उन्हें हम Verbs कह देते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा कि एक्शन वर्ड्स जो हैं वो क्या है, Verbs हैं। हम आगे भी पढ़ेंगे, एक्शन वर्ड्स होते हैं, स्टेट बताता है Verbs, तो अकरेंसेस बताता है, बहुत सी चीज़ें हम लोग पढ़ने वाले हैं, लेकिन हम यहाँ पे बिल्कुल बेसिक जो है वो कर रहे हैं ताकि हर किसी को ये समझ आए और फिर वो जो है आगे के लेवल को अच्छे से समझ सके। तो आपको noun पता चला, noun क्या है आपको पता है, कोई भी नेमिंग वर्ड है। अगर मैं noun की जगह कोई वर्ड यूज़ कर लेता हूँ वो Pronouns है। अगर noun और Pronouns के बारे में कुछ और ऐड करता हूँ वो एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव के बारे में कुछ और ऐड कर देता हूँ तो वो क्या है, एडवर्ब है। एक बात आपको पता चली। और जो भी एक्शन वर्ड्स हैं वो क्या होते हैं, वो Verbs होते हैं। तो आपको ये पता चल गई कि Verbs क्या है। हम आगे बढ़े इसी से कनेक्शन रखते हुए, आपको पता है कि लाफ जो है वो क्या है, वो वर्ब है। देखिए एक्शन है और ये क्या है, वर्ब है। यहाँ कम जो है वो क्या है, वो भी वर्ब है। गो वर्ब है, डांस भी क्या है यहाँ पे, वर्ब है। तो आपको यहाँ पे कुछ Verbs दिखाई दे रही है जो व्हाइट कलर में लिखी हुई है। और यहाँ देखें, जब मैं लाउडली बोल रहा हूँ तो इस वर्ब के बारे में कुछ और यहाँ ऐड कर रहा हूँ। ये वर्ब है कम, और यहाँ हियर जो है वो कुछ और जानकारी हमें इस वर्ब के बारे में दे रहा है। और ये वर्ब है यहाँ पे, और टुमारो जो है वो वर्ब के बारे में कुछ और इंफॉर्मेशन ऐड यहाँ पे कर रहा है। और यहाँ पे देखें डांस वर्ब है और ग्रेसफुली जो है इस वर्ब के बारे में कुछ और ऐड यहाँ पे कर रहा है। इसी तरीके से ड्रॉ के बारे में देखिए, ये वंडरफुली वर्ड जो है वो कुछ और ऐड कर रहा है, और अवे यहाँ थ्रो के बारे में और ब्यूटीफुली सिंग के बारे में और फास्ट जो है वो रन को और ज़्यादा मॉडिफाई कर रहा है। मतलब कि वर्ब को मॉडिफाई किया जा रहा है। और Verbs कौन सी है जो आपको ये वाइट कलर में दिखाई दे रही है, ये Verbs है। इसका मतलब Verbs को ये जो वर्ड्स है वो मॉडिफाई कर रहे हैं और इन्हें हम क्या कह देते हैं, इन्हें भी हम Adverbs कह देते हैं। तो आपको एक बात समझ आई कि Adverbs जो है वो एडजेक्टिव को भी मॉडिफाई करते हैं, और यहाँ हमने देखा कि Adverbs वो वर्ड्स हैं जो क्या करते हैं, Verbs को भी मॉडिफाई करते हैं। आपको Adjectives भी पता चल गए, आपको Adverbs भी पता चल चुकी है।
अब देखते हैं यहाँ पे आपने देखा ये लाउडली वर्ड है, हियर है, ब्यूटीफुली है, वंडरफुली है, फास्ट है, अवे है, ये सब क्या है? ये सब Adverbs है। इन्हें ध्यान से देख लीजिए, loudly, here, beautifully, wonderful, fast, away, ये सब Adverbs हैं। अब आप ये देखें यहाँ, जब मैंने कहा कि वंडरफुली क्या है, एडवर्ब है, तो यहाँ इस वंडरफुली को ये एक्सट्रीमली क्या कर रहा है और मॉडिफाई कर रहा है। यहाँ अवे को फार वर्ड मॉडिफाई कर रहा है, ब्यूटीफुली को वेरी वर्ड मॉडिफाई कर रहा है और फास्ट को क्वाइट वर्ड मॉडिफाई कर रहा है। और ये तो आपको पता है कि ये क्या है, ये Adverbs है जो आपने अभी समझी थी, वंडरफुली, अवे, ब्यूटीफुली, फास्ट, ये सब क्या है, ये सब Adverbs है। और इन Adverbs को भी क्या है, ये वर्ड्स मॉडिफाई कर रहे हैं। इसका मतलब जो Adverbs को मॉडिफाई करते हैं वो भी क्या होते हैं, वो भी होते हैं Adverbs. तो Adverbs जो है वो क्या करते हैं, वो एडजेक्टिव को मॉडिफाई करते हैं, वर्ब को मॉडिफाई करते हैं या फिर दूसरी Adverbs को मॉडिफाई करते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात थी जो आपको समझ आ गई होगी। तो एक बार हम फिर से समझते हैं। noun आपको पता है पेन noun है, और इस पेन की जगह अगर मैं इट बोलता हूं तो क्या है, Pronouns है। अगर मैं इस पेन को ब्लैक कह देता हूं तो क्या है, ये एडजेक्टिव है। अगर एडजेक्टिव के बारे में कुछ और जानकारी मैं देता हूं वो क्या है, एडवर्ब है। वर्ब क्या है, एक्शंस है। एक्शन के बारे में कुछ और जानकारी दे दूं, उसे मॉडिफाई करता हूं, वो भी एडवर्ब है। और एडवर्ब के बारे में और उसके बारे में मीन्स जानकारी दे दी जाए, उसे भी मॉडिफाई कर दिया जाए तो वो क्या हो गया, वो भी एडवर्ब है। तो यहाँ तक आपको बात अच्छे से समझ आ चुकी होगी। हम आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं, ये यहाँ पे लिखा है he is dancing and I am playing, I ran fast but couldn't win, I will go if you suggest. तो आप यहाँ देखें, ये जो आपको येलो में यहाँ पे वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं, कुछ और सेंटेंसेस देख लेते हैं। He failed because he didn't study, since I was busy I couldn't go, I will go where I want. तो ये क्या कर रहे हैं, ये यहाँ दो क्लोजेस को क्या कर रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं। यहाँ दो क्लोजेस को कनेक्ट किया जा रहा है। तो क्लोज को भी कनेक्ट कर सकते हैं, फ्रेजेस को भी कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर वर्ड्स को भी कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे एंड है तो वो वर्ड्स को भी कनेक्ट कर देता है, या फिर आप देखते हैं कि फ्रेजेस भी कनेक्ट हो जाते हैं। यहाँ देख रहे हैं कुछ क्लोजेस जो है वो कनेक्ट हो गए हैं। तो इन्हें, इन्हीं कनेक्टिंग वर्ड्स को हम क्या कह देते हैं, इन्हीं कनेक्टिंग वर्ड्स को हम कह देते हैं Conjunction. जैसे ये because, फिर but, since, and, if, where, ये सब क्या है, Conjunction है। इनके बारे में बहुत ही बारीकी से हम चीज़ें और पढ़ने वाले हैं आने वाली सीरीज़ में। अब हम देखते हैं आगे, ये यहाँ पे देखिए ही केम बाय कार, ये आपको कलरफुल कुछ यहाँ पे वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं। The book is on the table, this must be between them. तो आप देखें यहाँ क्या है, यहाँ noun है, यहाँ भी क्या है, ये nounphrase है, आपने एम एच एम तो पढ़ा ही है, ये nounphrase है। ये यहाँ पे क्या है, ये Pronouns है, अभी आपने पढ़ा है। तो हम ये जो वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, देखिए आप noun, nounphrase या Pronouns से पहले इन वर्ड्स को यूज़ कर रहे हैं। और इस तरीके से ये भी देख लीजिए, don't work round the clock, ये यहाँ the clock जो है ये nounphrase है, इससे पहले इस वर्ड को यूज़ किया है। ये यहाँ पे the room जो है फिर nounphrase है, हमने यहाँ इन को यूज़ किया है। ये फ्रॉम यहाँ पे हमने Pronouns से पहले यूज़ किया है। तो इन वर्ड्स को मैं noun, nounphrase, Pronouns से पहले यूज़ कर रहा हूँ और क्या कर रहा हूँ, और वर्ड्स के साथ मैं रिलेशन जो है वो इनका एस्टेब्लिश कर रहा हूँ, रिलेशन बता रहा हूँ। और इन वर्ड्स को हम क्या कह देते हैं, इन वर्ड्स को हम Prepositions कह देते हैं। बहुत ही ईजी है, इन्हें हम क्या कहते हैं, Prepositions कहते हैं। और इसको हम बहुत डिटेल में एक सेपरेट टॉपिक में भी पढ़ने वाले हैं। अब आगे बढ़े और देखिए आप यहाँ ये देखिए, ये लिखा है यहाँ पे अलेस और she is dead now, then hurrah we have won, oh what a ball. तो ये सब क्या है, हम अपने इमोशंस जो है वो शो करते हैं। इमोशंस आपके सरप्राइज का भी हो सकता है, सैडनेस का भी हो सकता है, खुशी का भी हो सकता है। तो कुछ वर्ड्स, छोटे-छोटे वर्ड्स हैं जिनसे हम अपने इमोशंस को शो करते हैं। और यहाँ पे इस तरीके से oops, ouch, dear, bravo, wow, ah, ये वर्ड्स हम लोग यूज़ करते हैं, अपने इमोशंस को शो करते हैं। और इन वर्ड्स को, इन छोटे-छोटे वर्ड्स को हम कह देते हैं Interjections, इन्हें हम कह देते हैं Interjections. तो आपको ये Parts of speech के बारे में सब कुछ पता चल चुका होगा। ये बेसिक बातें थी, छोटी-छोटी बातें थी, बड़ी बातें हम नेक्स्ट सीरीज में करने वाले हैं। आपको noun के बारे में पता चला। अगर मैं फिर से बात करूं, पेन आपको पता है noun है, इसकी जगह मैं it use करता हूं, Pronouns है। अगर मैं इस पेन को कह देता हूं कि स्ट्रॉन्ग पेन कह देता हूं, तो स्ट्रॉन्ग क्या है, Adjective है। इस noun और Pronouns के बारे में और अधिक जानकारी दी जा रही है, वो है एडजेक्टिव स्ट्रॉन्ग। अगर मैं वेरी स्ट्रॉन्ग कह देता हूं तो एडजेक्टिव स्ट्रॉन्ग है, इसके बारे में और अधिक जानकारी दी जा रही है, तो वो क्या होगी, एडवर्ब हो गई। और आपको एक्शन तो पता ही है, लाफ है, सिंग है, डांस है, ये क्या है, ये Verbs है। और अगर मैं कहूँ कि डांस ग्रेसफुली, तो वर्ब के बारे में और जानकारी ग्रेसफुली से मिल रही है, वो क्या हो गई, वो भी एडवर्ब हो गई। और इस तरीके से अगर मैं ग्रेसफुली कहता हूँ और मैं कहता हूँ कि क्वाइट ग्रेसफुली, ग्रेसफुली क्या है, एडवर्ब है, तो क्वाइट वर्ड जो है वो इस ग्रेसफुली एडवर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, वो भी क्या हो गई, एडवर्ब हो गई। उसके बाद आपने Conjunction को किया जो कनेक्ट करते हैं, Prepositions किया जो noun, nounphrase, Pronouns से पहले हम यूज़ करते हैं और वर्ड्स के साथ उनका रिलेशन हम बताते हैं, और फिर कुछ इमोशंस हम शो करते हैं छोटे-छोटे वर्ड से जिन्हें हम कहते हैं इंटरजेक्शन। तो आई होप आपको ये छोटी-छोटी बातें बिल्कुल समझ आई होगी जो आगे की आपकी जर्नी के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। नेक्स्ट सीरीज़ में जो आप पढ़ोगे आपके एग्जाम के लिए बहुत ही फ्रूटफुल होने वाली है। जो नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, उन लोगों तक पहुंचाएँ जो इस सेकंड ग्रेड की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं। Thank you and have a wonderful day.